दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि सपने में अगर आप अपनी माँ से झगड़ा लड़ाई करते हुए देखते हैं तो ये किस प्रकार का सपना होता है। सपने में अपनी माँ से लड़ते हुए देखना या झगड़ा करते हुए देखना, ये सपना दो तरीके से आपके जीवन में संकेत लाता है। एक तो होता है इसका साइकोलॉजिकल यानी कि मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से मतलब, और दूसरा होता है इसका एस्ट्रोलॉजिकल यानी कि स्वप्न शास्त्र, शकुन शास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र के जो मतलब होते हैं वो होते हैं। तो पहले अगर मैं इसके मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से जो मतलब होते हैं उसकी बात करें तो मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से ये सपना जब आपको आता है तो ये सपना आपको कहीं ना कहीं संकेत करता है कि आपका सबकॉन्शियस माइंड आपके कॉन्शियस माइंड के साथ आ, किसी प्रकार के उलझन में है। यानी कि आप अपने कॉन्शियस में आ, मतलब अपने पूरे होश व हवास में कोई ऐसे कार्य कर रहे हैं जिस कार्य को एक्सेप्ट आपका सबकॉन्शियस माइंड नहीं कर रहा है। कहीं ना कहीं आपके सबकॉन्शियस माइंड को लग रहा है कि ये काम करने से आपको नुकसान हो सकता है। किसी ऐसे व्यक्ति से आप संपर्क में हैं जिस व्यक्ति से आ, के बारे में आपके दिमाग को लग रहा है कि ये व्यक्ति आपके लिए सही नहीं है, तब आपको इस प्रकार के सपने आ सकते हैं। अगर हम एस्ट्रोलॉजिकल यानी कि स्वप्न शास्त्र, शकुन शास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र के दृष्टिकोण से इस सपने के मतलब आपको समझाएं तो इसका मतलब होता है Sapne me maa se ladai karna या माँ से झगड़ा करना। ये सपना आपको संकेत करता है कि अगर आ, ऐसे समय में कोई भी अगर वर्तमान समय में किसी अनजान व्यक्ति पर आप विश्वास कर रहे हैं तो नहीं करें, क्योंकि वो व्यक्ति आपको धोखा दे सकता है। आ, बहुत सारा पैसा किसी पे खर्च कर रहे हैं तो वो ना करें, और अपने फ्यूचर को लेकर आपको कॉन्शियस रहने की आवश्यकता है, क्योंकि फ्यूचर में आपको पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है और अगर आप पैसों की खर्ची बहुत ज़्यादा करेंगे वर्तमान में तो आपको आने वाले समय में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है।